महान नाविक कॉलंबस कहां के थे इसकी खोज चल रही है और हो सकता है कि आने वाले दिनों में इनके मूल स्थान के बारे में आपको पता लग जाए मतलब कॉलंबस जो है उनका अब तक ये पता ने चल पा रहा है कि वो वास्तों में कहां के थे अब कॉलंबस तो आप जानती होंगे क्योंकि आपने सिक्षा के दोरान और समान इग्यान में भी आपने जाना हो गए कॉलंबस कौन थे कॉलंबस जो है पंदरी शताबदी के महान समुद्री नावी को आप खोच करता कॉलंबस थे अब ये सवाल कि वो खोच करता कहां के थे इसका जवाब भी आपको कुछ दिनों में मिल जाएगा अंतराष्टी विग्यानिकों ने उनके आवसिसों से डियने पढ़ने और उसके भोगलिक मूल की पहचान करने का प्रयाज शुरू कर दी है इसके निसकर्ष अक्टूबर में स्वारजिनिक किये जाएंगे गनेडा इनिवर्सिटी ने कॉलंबस शुर्द करताओं की पहली वैश्विक बैठक की मेजबानी की जहां प्रशिद्ध खोज करता की उत्पत्ती के बारे में विश्चचगई ने अपने विभिन सिध्धानतों के लिए सबूत पेश किये शोद करता कॉलंबस की हड्डियों के चार-चार छोटे टुकडे बेटे हनाडो के एक दान और साथ हड्डी के टुकडे उनके भाई डिएगो के एक दरजन हड्डी के टुकडे पर काम कर रहे हैं इन्हें इटली के रोम वा फ्लोरेंस अमेरिका के मेक्सिको की अनवानशिक पहचान प्रयुक्षाला में जाज के लिए भेजा जा रहा है वर्स 1492 और 1504 की बीच इस्पैनिश समराटों की और से प्रयुजित कुलमबस की फोर ट्रांस अटलांटिक यात्राओं ने दुनिया को खोजने में मदद की थी अमेरिकी दीपो की खोजने ये रोप के लिए उपने विश्य करण का एक नया दौर खोल दिया था तब उसे न्यू वर्ल्ड के रूप में जाना गया था रोचक है कॉलमबस सोने की चिड़या इंडिया को खोजने निकले थे और उन्हें मिला 20 मईं 1506 में उनकी मौत के बाद उन्हें स्पैनिश शेहर वोला डोलीट में दफनाए गया अब सवाल ये है कि क्योंकि कॉलमबस एक ऐसे खोज करता थे जो उन्हें विश्व को एक नया आईना पेश किया नया चेहरा दिखाया रूबरू कराया लेकिन वो कहां के थे ये सवाल में आज भी लोग मौन हो जाते हैं इसलिए इनके लिए विभिन प्रकार के शोध किये गए खोज किये गए जिसी ये पता लगाया जा सके कि आखिर कॉलमबस कहां के थे अगर आपको हमारा वीडियो चलगा स्टेज बूप पेज पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें लोगों की बलंद आवाज यहां है राजनिती खेल फिल्म उद्योग विग्यान की हर बात यहां है हर अधिकारों की बात यहां है अन्याए के खिलाब संघर्श यहां है हर करतवियों की बात यहां है यहां है ललूराम.com सच कहेंगे ललूराम